दोस्तों, आप एक लैपटॉप लेने से पहले किन किन चीज़ों का ध्यान रखते हैं, मैं आपको बताता हूं कि मैं किन किन पॉइंट्स को अपने दिमाग में रखता हूं लैपटॉप बाय करने से पहले। सबसे पहले परफॉर्मेंस, फिर डिस्प्ले, बिल्ड और ब्रांड का मैं ध्यान रखता हूं। उसके बाद बैटरी बैकअप हो गया, यूजर एक्सपीरियंस, कीबोर्ड, माउस और कनेक्टिविटी के ऑप्शंस देखता हूं। और ये है मेरे पास आसूस की ExpertBook सीरीज का एक लैपटॉप। इसकी अनबॉक्सिंग में मैं आपका टाइम जो है वो बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करूंगा। वही हमेशा की तरह बॉक्स के अंदर कुछ डॉक्यूमेंट्स, एक चार्जर, लेकिन अच्छी बात यह है कि चार्जर का साइज काफ़ी छोटा है, तो ऐसे में आप इसको बैग में रख के इजीली ट्रैवल कर सकते हैं। इससे भी अच्छी बात यह है कि यहाँ पर आपको थंडरबोल्ट 4 का पोर्ट देखने को मिलता है, तो आप इसको टाइप सी के चार्जर के साथ भी चार्ज कर सकते हैं। इसके अलावा है हमारा ये आसूस का ExpertBook लैपटॉप, जिसके अंदर आपको अर्गो लिफ्ट हिंजेस देखने को मिलेंगे। इसकी वजह से आपको नीचे जो है थोड़ा गैप देखने को मिलता है और उसकी वजह से जो कूलिंग है वो काफ़ी अच्छी बनी रहती है, थर्मल्स काफ़ी अच्छे से परफॉर्म करते हैं। साथ में 180 डिग्री के हिंजेस आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं और क्योंकि ये मेटल बॉडी के साथ आता है तो ऐसे में आपको टफनेस जो है वो अच्छी देखने को मिल जाएगी। ExpertBook सीरीज जो है वो आसूस ने प्रोफेशनल्स के लिए बनाई है, तो ऐसे में यहाँ पर आपको TPM 2.0 की सिक्योरिटी भी देखने को मिल जाती है, जो कि एक हार्डवेयर बेस्ड सिक्योरिटी है। तो ऐसे में आपको ज़्यादा लेयर सिक्योरिटी की देखने को मिलती है और आपके डेटा को प्रोटेक्शन भी मिल जाती है। मैं अगर सीधे सीधे अपने यूज़ की बात करूं तो पिछले एक महीने में मैंने इसको वीडियो एडिटिंग के लिए यूज़ किया है। इसके ऊपर GTA Valorant जैसी गेम भी मैंने प्ले करी है। यहाँ पर मैंने काफ़ी सारे बेंचमार्क स्कोर्स को भी रन किया है और इसके अलावा मैंने इस लैपटॉप को अपनी शेयर ट्रेडिंग के लिए भी इस्तेमाल किया है। ये जो आसूस की ExpertBook सीरीज है ये थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ के आसपास की रेंज से स्टार्ट हो जाती है, जहां पर आपको i3 वाला जो है वो प्रोसेसर देखने को मिलता है। इसके अलावा i5, i7 भी आपको वेरिएंट देखने को मिलेंगे। मैंने ना तो i3 वाला लिया ना i7 वाला लिया, मैंने बीच वाला वेरिएंट जो है वो बाय किया है i5 के साथ। तो ऐसे में आपको आइडिया लग जाएगा कि i3 में कितना थोड़ा सा कम परफॉर्मेंस मिलने वाली है, i7 में कितनी ज़्यादा मिल जाएगी। पूरी कॉन्फ़िगरेशन की बात करूं तो i5 11 generation का प्रोसेसर है, आठ जी बी की रैम है, पाँच सौ बारह जी बी की हाई स्पीड एस एस डी है, दोनों ही अपग्रेडेबल है। इंटेल के आईरिस एक्सी ग्राफिक्स का सपोर्ट आपको यहाँ पर देखने को मिलता है और वाईफाई 6 यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो काफ़ी फास्ट इंटरनेट कनेक्टिविटी यहाँ पर मिलने वाली है। 64 बिट का ओएस है, विंडोज़ 11 प्रो एडिशन आपको देखने को मिलेगा। तो ऐसे में 64 बिट पे चलने वाले सारे सॉफ्टवेयर आप यहाँ पर चला सकते हैं। जो स्क्रीन है वो 14 इंचेस की एक फुल एच डी डिस्प्ले आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी और T U V Rheinland certified है, तो ऐसे में आई केयर प्रोटेक्शन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। स्क्रीन जो है वो मैट फिनिश के साथ आती है, तो ऐसे में रिफ्लेक्शंस वगैरह देखने को नहीं मिलते, तो काफ़ी कंफर्ट आपको यहाँ पर मिलेगा जब आप इस पर काम करेंगे। इंडोर और आउटडोर दोनों ही जगह पे मैंने इस डिस्प्ले को इस्तेमाल किया है और मुझे ऐसी कोई खास यहाँ पर प्रॉब्लम देखने को नहीं मिली। एक अच्छी बात मुझे पर्सनली ये लगी है कि इस लैपटॉप का वेट जो है वो काफ़ी कम है, साढ़े चौदह सौ ग्राम के आसपास का है, तो ऐसे में आप इसको ईजिली लेके ट्रैवल कर सकते हैं और बैटरी बैकअप भी काफ़ी अच्छा है। पूरा दिन जो है वो बिना चार्जिंग के आराम से आपका लैपटॉप जो है निकाल देगा। कितनी बार ऐसा मेरे साथ हुआ कि मैं चार्जर जो है वो घर पर भूल गया और पूरा दिन इस लैपटॉप ने बड़े आराम से मेरा निकाल दिया। थर्मल्स की अगर मैं बात करूं तो बैक में आपको काफ़ी सारी ग्रिल्स देखने को मिल जाएंगी, तो ऐसे में इनलेट जो है वो काफ़ी अच्छे से काम करता है।
और इसके चारों तरफ आपको जो है रबराइज्ड कोटिंग देखने को मिल जाती है। तो ऐसे में जो सरफेस है ना उससे आपको गैप देखने को मिलेगा और उस गैप की वजह से अच्छे से जो है वो एयर फ्लो काम करता है और उसकी वजह से आपको हीटिंग इश्यूज इस लैपटॉप के अंदर देखने को नहीं मिलेंगे। बाकी लैपटॉप जो है ऑन है और मैं बिल्कुल माइक के पास ले जाके कोशिश करता हूँ। आप मुझे बताइएगा कि आपको फ़ैन की नॉइस जो है वो सुनाई दे रही है कि नहीं सुनाई दे रही। नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मैंने बिल्कुल एकदम माइक के साथ चिपका रखा है, शायद आपको अगर फ़ैन की आवाज़ सुनाई दे तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। स्पीकर्स के बारे में अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर आपको बॉटम में दोनों साइड ड्यूल स्पीकर का सपोर्ट देखने को मिलता है, लेकिन मेरे ख्याल से उसकी आवाज़ सुनाना जो है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा।
ਤਾਂ ਮਿਲੂ 295 ਜੇ ਕਰੇਗਾ ਤਰੱਕੀ ਪੁੱਤ ਹੇਟ ਮਿਲੂਗੀ, ਨਿੱਤ ਕੰਟਰੋਵਰਸੀ ਕਰੇਟ ਮਿਲੂਗੀ, ਧਰਮਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਤੇ ਡਿਬੇਟ ਮਿਲੂਗੀ।
स्पीकर्स की जो आवाज़ है वो थोड़ी सी ज़्यादा होनी चाहिए थी। अगर आप इंडोर में इस्तेमाल कर रहे हैं, रूम में हैं, तब तो आपको कोई शिकायत नहीं होगी। अच्छी बात मुझे ये लगी कि म्यूज़िक की जो क्वालिटी है, मतलब जो स्पीकर्स की जो क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी है, लेकिन लाउडनेस नहीं है। मतलब आप आउटडोर में इस्तेमाल करेंगे तो आपको इतना मज़ा नहीं आएगा, आपको शायद अच्छे से सुनाई ना दे। इंडोर में आपको डिसअपॉइंट नहीं करेगा। बात करूँ अगर पोर्ट्स की तो स्लिम और लाइट वेट होने के बावजूद आपको लगभग सभी पोर्ट्स देखने को मिल जाते हैं। Thunderbolt 4 USB C type port देखने को मिलता है, USB 3.2 Gen 2 का पोर्ट भी देखने को मिल जाएगा, एक full size HDMI port, RJ45 connector और USB 2.0 का पोर्ट भी आपको देखने को मिलता है। और भाई प्रोफेशनल्स का पूरा ध्यान रखा है, यहाँ पर आपको डिस्प्ले आउटपुट पोर्ट भी देखने को मिलता है। तो ऐसे में अगर आप प्रोजेक्टर के साथ कोई पीपीटी दिखाना चाहते हैं तो वो भी आप इजीली कर सकते हैं। इसके अलावा 3.5 mm जैक और चार्जर के लिए डीसी इन का पोर्ट भी आपको देखने को मिल जाएगा। गेमिंग अगर आप करना चाहते हैं तो GTA 5 जैसी गेम को आप इजीली प्ले कर सकते हैं, वैलोरेंट को भी आप इजीली प्ले कर सकते हैं thanks to Iris Xe graphics का सपोर्ट। बाकी कुछ बेंचमार्क स्कोर्स भी मैं आपके साथ शेयर कर देता हूं ताकि अगर आप कंपैरिजन करना चाहते हैं किसी और लैपटॉप के साथ तो आपको आइडिया लग जाए कि कैसे स्कोर आपको देखने को मिलते हैं। थ्री डी मार्क के अंदर आपको ग्राफिक्स का सपोर्ट जो है वो 814 मिलने वाला है, जबकि सीपीयू का स्कोर आपको तीन हज़ार एक सौ चौरानवे देखने को मिलेगा। अगर टाइम्स वाइज स्कोर की बात करूं तो वो 916 है। सिने बेंच के अंदर आपको जो मल्टी कोर का स्कोर है वो 4000 को भी क्रॉस करता है, 4471। और यहाँ पर मैंने डिस्क की रीड राइट स्पीड देखी तो यहाँ पर आपको जो स्पीड है वो यार वो भी काफ़ी सही देखने को मिलती है। इसके अलावा यहाँ पर मैंने Corel Draw, Photoshop, After Effect, share market trading तो मैंने बताया था, मैंने यहाँ पर करी थी और इजीली आप भी कर सकते हो। ऑटो कैड भी मैंने यहाँ पर चलाया, वो भी ठीक चल रहा था। ओवरऑल अगर मैं बात करूँ तो लैपटॉप ने परफॉर्मेंस में मुझे कहीं पर भी डिसअपॉइंट नहीं करा, अच्छी परफॉर्मेंस मुझे यहाँ पर देखने को मिली। कीबोर्ड के अंदर भी आपको बैकलिट कीबोर्ड का सपोर्ट देखने को मिलता है और की ट्रैवल डिस्टेंस भी काफ़ी अच्छा है। साथ ही जो टच पैड है यहाँ पर आपको मल्टी जेस्चर टच सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगा। और अगर बात करूं कनेक्टिविटी की तो वो भी आपको काफ़ी सही देखने को मिल जाती है। ओवरऑल आप इसे सही वैल्यू फॉर मनी लैपटॉप बोल सकते हैं। इसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप जाकर अच्छे से चेकआउट कर सकते हैं। और एक्सपर्ट बुक सीरीज के अंदर और भी जो लैपटॉप्स हैं उनका लिंक भी मैंने नीचे दिया है, तो आप कंपैरिजन भी कर सकते हैं उनके साथ। इसके अलावा अगर आप पर्सनली ये चाहते हैं कि आपको मैं किसी लैपटॉप का वीडियो बना के दूं या रिव्यू बना के दूं, तो नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर आप कंफ्यूज हैं कि आपको अपने लिए कौन सा लैपटॉप बाय करना है, आपके बजट के हिसाब से, आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से कौन सा लैपटॉप आपके लिए बेस्ट रहने वाला है, तो हम एज ए एक्सपर्ट एडवाइस भी देते हैं। हमारी Website है techvani डॉट इन्फो, वहां पर जाकर आप सिंपल फॉर्म फिलअप कर सकते हैं और उसके बाद हमारे एक्सपर्ट जो है वो आपको बता देंगे कि आपके लिए कौन सा लैपटॉप जो है वो बेस्ट रहने वाला है। इसी के साथ आज का वीडियो मैं खत्म करता हूं। अगर आपने चैनल को Subscribe नहीं किया तो Subscribe जरूर कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक भी कर दीजिएगा। मिलता हूं मैं आपसे बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो के अंदर।